TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Canada भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी हैं। मरीजों की मजमूई तादाद तेरह लाख इक्यासी हज़ार पाँच सौ बयासी तक जा पहुँची। हलाकतें पच्चीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस हो गई। कनेडियन सूबे ओंटेरियो में कोरोना वायरस के फैलाव में वाज़ेह कमी। तीन महीनों बाद एक ही दिन में एक हज़ार से कम केसेस रिपोर्ट। पीर के रोज़ सूबे में 916 नए केसेस रिपोर्ट हुए। ओंटेरियो में जून में स्कूलों के दोबारा खुलने का इम्कान। सूबे के प्रीमियर का कहना है कि माहिरीन की राय के बाद ही हतमी फैसला करेंगे। एक या दो दिन में इस मुतालिक ऐलान कर दिया जाएगा। गज़ा में कशीदा हालात के सबब दर्जनों कनेडियन शहरी महसूर होकर रह गए। गज़ा में फंसने वाले कनेडियन शहरियों को वापस लाने का मुतालबा। महसूरीन कई हफ्तों का इंतज़ार करने पर मजबूर। दुनिया भर में कोरोना वायरस से अमवात पैंतीस लाख पैंसठ हज़ार से तजावुज़ कर गई। मुतासर अफराद की तादाद सत्रह करोड़ चौदह लाख से ज़ायद हो गई। पंद्रह करोड़ सैंतीस लाख से ज़ायद मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। जूही चावला 5G टेक्नोलॉजी के खिलाफ मैदान में आ गई। टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को रोकने के लिए अदालत पहुंच गई। कहती हैं, जदीद टेक्नोलॉजी के हक में हूं, ताहम कुछ चीज़ों पर एतराज़ है। फ़ख्र आलम भी वॉल्टन एयरपोर्ट को बचाने मैदान में आ गए। वॉल्टन एयरपोर्ट टर्मिनल बिल्डिंग को सकाफती विरसा करार देने का मुतालबा। फ़ख्र आलम कहते हैं कि वॉल्टन एयरपोर्ट सकाफती एतबार से पूरी दुनिया में भी मशहूर है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
ओंटेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद पाँच लाख इकतीस हज़ार चार सौ उनसठ तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद आठ हज़ार सात सौ सत्तावन है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी हैं। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद तेरह लाख इक्यासी हज़ार पाँच सौ बयासी तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें पच्चीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस हो गईं, जबकि तेरह लाख बाईस हज़ार दो सौ बयासी अफराद सेहतयाब हो चुके हैं।
ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद पाँच लाख इकतीस हज़ार चार सौ उनसठ तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद आठ हज़ार सात सौ सत्तावन है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं, जहां कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख सत्तर हज़ार तीन सौ उन्नीस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार एक सौ अट्ठाईस तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में केसेस की तादाद दो लाख से तजावुज़ कर गई। सूबे में दो लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ नौ अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि दो हज़ार दो सौ सत्ताईस अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख चवालीस हज़ार दो सौ नवासी तक जा पहुँची है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार सात सौ तीन है।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी देखने में आ रही है। तीन महीनों में पहली बार सूबे में एक ही दिन में कोरोना वायरस के एक हज़ार से कम नए केसेस रिपोर्ट हुए। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी देखने में आ रही है। तीन महीनों में पहली बार सूबे में एक ही दिन में कोरोना वायरस के एक हज़ार से कम नए केसेस रिपोर्ट हुए। सूबाई सेहत के अहदेदारों के मुताबिक पीर को नौ सौ सोलह नए केस सामने आए, जो सत्रह फरवरी के बाद सबसे एक ही दिन में कोरोना केसेस की कम तादाद है। सत्रह फरवरी को आठ सौ सैंतालीस नए केसों की तस्दीक हुई थी। ऑन्टेरियो में इतवार के रोज़ एक हज़ार तैंतीस, हफ्ते के रोज़ एक हज़ार सत्तावन और गुज़िश्ता पीर को एक हज़ार चार सौ छियालीस नए केसेस की इत्तला मिली थी। छः मार्च के बाद पहला मौका है कि ऑन्टेरियो में एक दिन में एक हज़ार से कम कोरोना के मरीज रजिस्टर्ड हुए हैं। Chief medical officer of health doctor David Williams पहले भी कह चुके हैं कि वो सेहत आमा की पाबंदियों को कम करने से पहले रोज़ाना केसों की गिनती पाँच सौ पचास से छः सौ करना चाहते हैं। नए केसेस की सात रोज़ा औसत तादाद एक हज़ार अठहत्तर है, जो गुज़िश्ता हफ्ते की तादाद यानी एक हज़ार सात सौ पिछहत्तर से कम है। पिछले 24 घंटों के दौरान अठारह हज़ार दो सौ छब्बीस टेस्टों पर कार्रवाई के साथ वज़ारत सेहत सूबाई सतह पर कोरोना केसेस की मुस्बत शरह चार अशारिया तीन फ़ीसद बता रही है, जो गुज़िश्ता हफ्ते की मुस्बत शरह यानी छः अशारिया चार फ़ीसद से कम है। पिछले हफ्ते डग फोर्ड हुकूमत ने कहा था कि ऑन्टेरियो का हर वो शख्स जो वैक्सीनेशन करवाना चाहता है वो गर्मियों के आखिर तक दोनों खुराकें हासिल कर सकेगा।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में कोरोना केसेस में कमी के साथ स्कूलों के खुलने के भी इम्कानात नज़र आ रहे हैं। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड के मुताबिक जून में स्कूल दोबारा खुलेंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में कोरोना केसेस में कमी के साथ स्कूलों के खुलने के भी इम्कानात नज़र आ रहे हैं। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड के मुताबिक जून में स्कूल दोबारा खुलेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए फोर्ड ने कहा कि उनकी हुकूमत अब भी सबकी आरा का जायज़ा ले रही है और अनकरीब कोई फैसला कर लेगी। विलियम्स अगरचा स्कूल दोबारा खोलने के हक में हैं, लेकिन उनका कहना है कि अगले एक दो दिन में स्कूल खुलने या ना खुलने के बारे में ऐलान कर दिया जाएगा। Chief medical officer of health doctor David Williams और ऑन्टेरियो के साइंस एडवाइजरी टेबल दोनों ने स्कूल दोबारा खोलने की तौसीक की है, लेकिन डग फोर्ड ने फैसला करने में सुस्त रवि का मुजाहरा किया। फोर्ड ने जुमेरात के रोज़ दर्जनों तिबी माहिरीन और मुशीरों से एक खुले ख़त के ज़रिए स्कूल दोबारा खोलने के बारे में मशवरा किया था। साइंस टेबल ने मुतनब्बा किया है कि स्कूलों को मुकम्मल तौर पर दोबारा खोलने के नतीजे में रोज़ाना कोरोना केसेस में छः से ग्यारह फ़ीसद इजाफा होगा, लेकिन उसने तलबा को क्लासरूम में वापस जाने के फ़वाइद को देखते हुए इसे काबिल इंतज़ाम करने का कहा है। अप्रैल के वस्त से ही स्कूलों को बंद कर दिया गया था, लेकिन सूबाई हुकूमत चौदह जून तक कारोबार दोबारा खोलने के मंसूबे के पहले मरहले में दाखिल होने का इरादा रखती है। इसके बाद तलबा को क्लासरूम में वापस जाने की इजाज़त देने के लिए हर तरफ से जोर दिया जा रहा है। ताहम डग फोर्ड ने स्कूलों को दोबारा खोलने पर कोरोना फैलाव के बढ़ते हुए ख़तरे के बारे में तशवीश का इजहार किया है।
इसराइल और हमास में जंग बंदी के बाद गज़ा में फंसे कैनेडियन शहरियों को वापस लाने का मुतालबा किया जा रहा है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
इसराइल और हमास में जंग बंदी के बाद गज़ा में फंसे कैनेडियन शहरियों को वापस लाने का मुतालबा किया जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ऑन्टेरियो से ताल्लुक़ रखने वाले एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर महमूद खल्फ ने बताया कि उनकी अहलिया अपने पाँच साल और दो साल बच्चे के हमरा सात साल में पहली बार अपने ख़ानदान के लोगों से मुलाकात की गर्ज से गज़ा गई और वहाँ के अबतर और कशीदा हालात के बायस गज़ा के इलाके में महसूर होकर रह गई। खल्फ की अहलिया और बच्चे उन दर्जनों कैनेडियन में शामिल हैं जो इस वक्त गज़ा में नाकाबंदी के तहत महसूर हैं। वहाँ से निकलने का सबसे आसान रास्ता मिस्र है, लेकिन एक ही वक्त में सिर्फ एक महदूद तादाद में लोगों को वहाँ से गुजरने की इजाज़त है और उन्हें कई हफ्ते पेशगी दरख्वास्त देना होगी। कनाडा के वो लोग जिनके ख़ानदान के अफराद जो गज़ा में महसूर हैं, उन्होंने वफाकी हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो उनके प्यारों के इनखला में फौरी तौर पर मदद करें। खल्फ का कहना था कि हुकूमत को उन्हें अपने लोगों का ख्याल रखना चाहिए, ये उसकी ज़िम्मेदारी है। आलमी उमूर कनाडा ने इस सवाल का जवाब नहीं दिया कि आया महकमा गज़ा की पट्टी से कैनेडियन शहरियों को निकालने का क्या मंसूबा बना रहा है। महकमे की तर्जुमान पीटर येशिया स्किनर ने बताया कि कनाडा के नुमाइंदे दफ्तर के ज़रिए रामला में फ़लस्तीनी अथॉरिटी को कौंसलर खिदमात फराहम की जा रही हैं।
दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा से महफूज नहीं। इसकी तीसरी लहर के दौरान मरीजों और अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा से महफूज नहीं। इसकी तीसरी लहर के दौरान मरीजों और अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद सत्रह करोड़ चौदह लाख पचहत्तर हज़ार सात सौ पचास तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात पैंतीस लाख पैंसठ हज़ार तीन सौ बावन हो गई, जबकि पंद्रह करोड़ सैंतीस लाख सतासी हज़ार छः सौ छियासी कोरोना मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से दस सर फहरिस्त ममालिक में तैंतीस करोड़ से ज़ायद आबादी का हामिल अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक छः लाख नौ हज़ार सात सौ सड़सठ अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद तीन करोड़ इकतालीस लाख तेरह हज़ार एक सौ छियालीस हो चुकी है। एक अरब से ज़ायद आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीज़ों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से तीन लाख इकतीस हज़ार नौ सौ नौ हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा दो करोड़ इक्यासी लाख पचहत्तर हज़ार चवालीस मरीज़ सामने आ चुके हैं। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की इस फहरिस्त में ब्राज़ील तीसरे नंबर पर है, ताहम ये अमवात के हवाले से फहरिस्त में दूसरे नंबर पर है, जहां इस जानलेवा वायरस से चार लाख बासठ हज़ार नौ सौ छियासठ हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इसके मुतासरा मरीजों की तादाद एक करोड़ पैंसठ लाख सैंतालीस हज़ार छः सौ चौहत्तर हो गई। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात सैंतालीस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस तक जा पहुंची हैं, जबकि केसेस बावन लाख उनचास हज़ार चार सौ चार हो चुके हैं। बरतानिया में कोरोना वायरस के बाईस अमवात की तादाद एक लाख सत्ताईस हज़ार सात सौ बयासी हो गई, जबकि केसेस की तादाद चवालीस लाख सतासी हज़ार तीन सौ उनतालीस हो चुकी है। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में चवालीसवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात सात हज़ार तीन सौ बासठ रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद चार लाख पचास हज़ार चार सौ छत्तीस तक जा पहुंची है।
भारतीय अदाकारा जूही चावला ने अपने मुल्क में 5G technology के इस्तेमाल के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करवा दिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
भारतीय अदाकारा जूही चावला ने अपने मुल्क में 5G technology के इस्तेमाल के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया। भारतीय मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक टेक्नोलॉजी की रेस में भारत भी दुनिया के साथ खड़ा होने की कोशिश कर रहा है और ऐसे में जहां तरक्की याफ्ता ममालिक में 5G की टेस्टिंग शुरू हो गई है, वहीं भारत ने भी मुल्क में 5G technology इस्तेमाल करने का फैसला किया है। ताहम भारतीय अदाकारा जूही चावला इस फैसले के खिलाफ अदालत पहुंच गईं। बॉलीवुड अदाकारा जूही चावला का शुमार उन चंद फनकारों में होता है जो ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाने समेत माहौल दोस्त इकदामात पर जोर देते हैं। इसलिए अदाकारा अपने मुल्क में 5G technology के इस्तेमाल से खुश दिखाई नहीं देती और उन्होंने इस टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को रोकने के लिए अदालत का दरवाज़ा खटखटाया है।
एक इंटरव्यू में अदाकारा जूही चावला ने कहा कि मैं भारत की तरक्की या फिर मुल्क में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल में तरक्की के ख़िलाफ़ नहीं, बल्कि मैं तो ख़ुद जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने के हक़ में हूँ और मुझ समेत तमाम लोग इससे इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं, ताहम कुछ चीज़ों पर एतराज़ है। अदाकारा ने कहा कि ज़्यादा ताबकारी के अखराज के हवाले से हमारी अपनी तहकीक ये बताती है कि बग़ैर तार वाले गैजेट्स और नेटवर्क सेल टावर से निकलने वाली ताबकारी की वसी मिकदार इंसानी जानों के लिए ख़तरनाक है। ये ना सिर्फ इंसानी सेहत पर असरअंदाज होंगी बल्कि लोगों की जानों को भी ख़तरात लाहक हो सकते हैं। दूसरी जानिब भारतीय वज़ारत मवासलात का कहना है कि two G, three G, four G और फाइव जी टेक्नोलॉजी के इंसानों, परिंदों और दरख्तों पर असरात के हवाले से अब तक किसी किस्म की तहकीक नहीं की गई है।
पाकिस्तान के मारूफ गुलकार व अदाकार फ़ख्र आलम भी वॉल्टन एयरपोर्ट को बचाने मैदान में आ गए। फ़ख्र आलम ने मुतालबा किया है कि वॉल्टन एयरपोर्ट टर्मिनल बिल्डिंग को सकाफती विरसा करार दिया जाए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
पाकिस्तान के मारूफ गुलूकारा और अदाकार फ़ख्र आलम भी वॉल्टन एयरपोर्ट को बचाने मैदान में आ गए। इस ज़मन में गुलूकार फ़ख्र आलम की जानिब से भी वॉल्टन एयरपोर्ट को शिफ्ट करने की मुखालफत की गई है। फ़ख्र आलम ने मुतालबा किया है कि वॉल्टन एयरपोर्ट टर्मिनल बिल्डिंग को सकाफती विरसा करार दिया जाए। गुलूकार फ़ख्र आलम ने कहा कि वॉल्टन एयरपोर्ट सकाफती एतबार से पूरी दुनिया में भी मशहूर है। उन्होंने मजीद कहा कि एयरपोर्ट की जगह बिजनेस डिस्ट्रिक्ट बने, लेकिन टर्मिनल बिल्डिंग को महफूज किया जाए। वाज़ेह रहे कि तारीख़ी वॉल्टन एयरपोर्ट हमेशा के लिए बंद कर दिया गया है, जिससे मुतालिक सिविल एविएशन अथॉरिटी ने हुक्मनामा भी जारी कर दिया।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV. TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.